ये कहानी नहीं, सच्ची घटना है न, सुधा नाम की एक लड़की, दुर्भागिवश बस की दुर्घटना में एक पैर खो बैठी, फिर भी उसने हिमत नहीं हारी, विचलित नहीं हुई, उसने जैपूर जाकर नकली पाउं लगवाया, निर्ट्य अभिने की साधना करके सुधा अपने लक्ष के शिखर पर पहुँची, वास्तविक घटनाओं का प्रती रूप है नाचे मयूरी, वैसे तो किते ही महान और आदर्श व्यक्तियों के जीवन के आधार पर कई फिल्में बन चुकी हैं, लेकिन अपने पात्र का अभ अधार पर बनी फिल्म में अपने पात्र का अभिने आप किया, संघर्ष में जीवन में भाग्ये तरह तरह से लोगों को आजमाता है, परंतु अपने दुर्भाग्ये के सामने सुधाने कभी सर नहीं जुकाया, बड़ी हिम्मत और पूर्ण आत्मविश्वास के साथ अप सर हो सकता है, ऐसे एक यथार्थ जीवन की, एक आदर्ष नर्तकी की मनमुहक कहानी है, नाचे मयूरी ये उशा किरने, तिन्जर संभारक है, चेतना के दीप मन प्रबधक है जगत के प्राण, प्रदती रथ चक्र है, ये उशा किरने, तिन्जर संभारक है जार्थ जार्थ प्रफ। मैयूरी, जी ममी, सुबा सुबा चत पे क्या कर रही थी? रात को साणियां दोई थी, अलगनी पर डालने गई थी, तुझे काम करने की कोई जरुवत नहीं, आरे लोग देखेंगे तो यही कहेंगे न, कि मैं सौतेली मा हूँ, इसलिए तुझसे काम करवाती हूँ, जा कॉलेज जाने के लिए तेयार हो जाओ, हाँ, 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 हाँ अरे वही है लिए लगज़ाओ, जब देखो जगट रहते हूँ, देखो न दीडी मेरे को बलते करादे सिखा रहा हूँ, और सजभूल मारता है, अर कराने तो इसी सिखा जदे है, चुप रहा है, बक्वास बन कर, अरे मरी सबार बहुत पर गई यही है, माल्किन खुलता आपको तो कोई नो की लड़ाई का बहाना चाहिए देखो बच्चो अपनी दादी मा का तमासा गुस्से मा ऐसो नाचती है जसे गर्मतवे पाने की बून्द नाचती है पाने की बून कैसे नाचती है गोमी दादा बताओ कि च्शटी वाल GCN हम पेश्ट्चो को अबत वतलात रहें कि गर्म के तवे पर पानी की बुन नाचती है तो इस तवे को बाहर फेग दो तो बारा नाच का शब्द इस घर में सुना ही नहीं दिना चाहिए चाह, खाना लगाओ गुद मानिंग एवरिबादी, गुद मानिंग क्या बात है, आज बहुत आराम से आ रहे हो अरे मैंने सोचा था आज इतवार है, कैलेंडर देखा तो मालूमा सोमार है आज कल आपकी याददाश भी कमजोर हो गई है, कोविंदा सापको सेंजन की फल्ली दो पिर वही, सुबह भी सेंजन की फली, शाम को भी सेंजन की फली, पिछले 25 दिन से लगा तार सेंजन की फली खाता चला आ रहा हूँ आईना देखता हूँ तो अपनी सूरत की जगा सेंजन की फली नजर आती है, सिर्फ एक दिन, इन ड्रम स्टिक से छुटकारा दिला दो, प्लीज क्या है ना, अपने घर के पिछवाड़े इसका पेड़ है, और ताजी सब्जी सिहत के लिए बहुत अच्छी होती है, अब बना लिया तो फेक थोड़ी सकती हूँ, खा लो ना कोई होए, जी साब, ये अदालत, मुझरिम अर्थार, इस हैजिन की फली के पेड़ को, आई पी सी भारा 302 के ताहट, मौत की सदा देती है, इसे काट दिया जाए, बहुत अच्छा सरकार किस बात पे आ रही है, कोई खास बात नहीं, ये सेंजन की फली भी वाके में कमाल की चीज़े है ना अरे इतना हसमात, अमबक्त, तेरी आवाज में किले पड़े, तेरे गले में फोड़ा निकले, तू ज्यादा बखेगा ना, तो मैं ग्यानेशोर को कहके निकाल बाहर करवा दूगी, हाँ जाये, जाये बढ़की मलकिन, छुटके मालिक लाग कोशिश करें, पर हम इस घर से नहीं निकलेंगे, आप क्याने से पहले ये गर सिरी गोविन परसाद का है, तो सिरी क्यानेशोर एडवर्केट कौन होते हैं निकालने वाले, मैं तुझे, करिए कोशिश करिए, करूँगी, क्या बात है, अमा, अरे ये तेरा माठी मिला, गोविन्दा, बहुत मूँ चड़ाय रखा है तुम लोगोने, हाँ, मारो गोली गोविन्दा को, मैं आज एक बहुत बड़े के इसमें बहस करने जा रहा हूँ, हिसाब लगा कर बताओ, कि ग्रह ठीक है कि नहीं, और अगर ठ पती लक्षमी जी का, शुक्र पर पार्वती जी की दया है, मेरा मतलब ये नहीं था, मैं तो सिर्फ ये पूछ रहा था, कि आज का दिन अच्छा है की नहीं, बेटा, काम अच्छा होना चाहिए, काम बुरा हो, तो कोई दिन शुब नहीं, और काम अच्छा हो, तो हर जा, सब ठीक है, मैं तुगलत के दिये, नहीं तुगलत है, चल दादीमा से पूछ दादीमा, आपनी बैसला कीजिए, का है का, ये कहता है के द्रोना चार्या ने अर्जुन को कराटे भी सिखला था, मैं कहती हूँ कि उस समय कराटे था ही नहीं, ठीक कहती है, उस समय कराट सिखाय जाता था, जबी तो अर्जुन कर रहे, वोही कर रहे, इस कि साथा कराटे हो गया, जा बेटी, ये एक लड़की है इस घर में, जो जहां जाती है, मुझे बता के जाती है, इसकी मा का भी यही हाल था, और एक ये कविता है, ये अपनी मा पर गई है, जाते समय कभी जाती है, और मैं दादीवा, तू अपने दादाजी पर गया है, वो बताते कहीं और थे, जाते कहीं और थे, अह हुआ आज पता है तेरी वज़े से मुझे बहुत डाट पड़ी है क्यों आज सवेरी ममी ने चट पर डांस करते देख लिया बस तब से मेरे पीछे पड़ी हुई है इसमें पीछे पड़ने की क्या बात है वो कहती है कि मैं इतना अच्छा नहीं नाचती जितना तू नाचती है तुझे नाचते देखकर मैंने कच्छा पका सीख लिया मैं कहां किसी डांस स्कूल में गई हूँ जाना तो चाहती हूँ लेकिन लगता है मेरे नसीब में नहीं है अरे नसीब की बात छोड़ अच्छी खासी कॉलेज में पड़ रही है क्यों अपना बदन दुखाती है मैं अभी दूसरे लड़के लड़कें की तरह कॉलेज जाना चाहती हूँ लेकिन मेरे चाने से क्या होता है मुझे तो इस कंबग दांस का बिल्खुल शॉप नहीं है मैंने अपने घरवालों से भी कह दिया लेकिन वो कहते हैं कि मुझे दांस सीखने ही पड़ेगा यूर लग अब मैं सीनियर हो गया हूँ तुम तो या लमीचा गिर गिर की तरह रंग बदलते रहते हूँ वक के साथ साथ रंग बदलते रहना चाहिए प्यारे हलो मैयूरी हलो फैसे साब आ गए अगले शरीवार को इंटर कॉलिजेट डमशोड है उसके लिए हमें अपने कॉलिज की टीम चुननी है सेर ये डमशोड क्या होता है इस बॉक्स में कुछ स्लिप्स रखी हुई है और हर स्लिप्स पर किसी शेहर का नाम किसी फल का नाम या एक सेंटन्स लिखा हुआ है और जो भी स्टुडेंट्स इसमें हिस्सा लेना चाहते हैं उन्हें इस स्लिप्स पर लिखे हुए वर्ट्स को अभीनाय करके दिखाना होगा अगर देखने वाले आपके अभीनायों को देखकर सही मतनब समझ जाते हैं तो आपको टीम में चुल लिया जाएगा इस स्लिप में लिखा है हम दो हमारे दो अब इसे कैसे करना है मैं दिखाता हूँ समझ गए आप लोग यह सार अब जिसको हिस्सा लेना है वो एके करके यहां आजाए मैं ट्राइक करूँ सार आईए मैं बताता हूँ सर बुवे लोग ज्यादा पिये तो गिर जाते हैं नो नो मिस्रो मोहन आप ठीक से समझा नहीं पाए आप जाएए अच्छा और कोई यह सर आईए ने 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 भाई लड़कियों में से भी तो किसी को कोशिर करनी चाहिए मैयूरी कम आउ आउ सर बुरे और बच्चे एक समान होते है परक्त मैं बताता हूँ जल्बिन मचली निर्टबिन बचली करेक्ट मिस मैयूरी इस क्रास से चुली गई है और अब ये हमारे कॉलिज के टीम की कैप्टिन होंगी क्या करूं कल एक डांस ड्रामे का चैरीडी प्रोग्राम हो रहा है इसके लिए मुझे इतने सारे टिक्टे दे दिया है बेचने के लिए चल दस रुपए निकाल तुझे भी एक टिकिट लेनी है तैंक यू वहाँ जाए उस तरफ उसी पर अशोग जी आप जल्दी जाहिए और बबली तयार हुई या नहीं देखिए प्लीज मैं भी देखता हूँ तयार हुई के दिन प्लीज जल्दी जाहिए कितनी देर लगा दी मैं तेरा इंतजार कर रही थी मैं तो डर रही थी कि तो आएगी भी या नहीं ओहो कैसे है पैचा है वहाँ हाई कहां से आ रही है मामी वो वो कौन वो वो मेरी सच बता दे बेटी कमलेश्वर ने तुझे वहाँ जाते हुए देख लिया था तू नाज देखने गई थी ना अरे से भी लाला तो देखो इस धीत का ये भगवान ये तो अच्छा हुआ कि सिर्फ कमलेश्वर ने ही देखा अगर किसी और ने देखा होता तो लोग तो यही कहते ना कि सोतेली माह है इसलिए नाज देखने जाने दिया आखर तू चाहती क्या है यही कि लोग भीच में उंगले उठाए अब जाने भी दो बहू बहुत डाट लिया दुबारा नहीं जाएगी देखिये माजी आप इसे इतना सर पर मत चड़ाईए अगर इसकी जगा कविता गई होती ना तो मैं इसकी टाम काटके रख देती जरूर हो जाएगा जा जाकर अब ना ले गोविंदा आज इसे खाना मत देना भूख के मारी जब इसके पेट में दर्थ होगा न तब इसे मेरे दर्थ का पता चलेगा अरे ये क्या दादा धीरे बोलो खाना खालो अगर जो ममी को पता चल गया ना तुम्हारी दुर्गत कर देंगी तो हार ममी कुम्ब करने की नीन सो गई है मैं ख़रांटे सुनके आ जाओं खालो लो चलो तादा क्या नृत्य देखना पाप है अब का बताएं बिटिया तो हर ममी ने कौनों नया बेदी लिख दिया तो का नहीं सकत है तुमने कभी अपनी ममी को गुस्सा करते वह गाउर से देखा है कैसे हाथ पाओं आख न चायत है यह भी तो एक प्रकार का नित्त ही है इसे क्रोध नित्य कहते बिटिया जब जीवन एक नित्य है तो नित्य देखना पाप का इसा खाओ खाओ कविता मैं उरी हाई वासंतिव हाई अरे वाँ कल रात को तुम प्रोग्राम खतम होते ही किसा गई यह भी नहीं बताया कि तुम्हें डांस कैसे लगा इधर आओ क्या बात है मेरे घर में नाच अश्रुब माना जाता है हम किसी को नाचते हुए भी नहीं देख सकते और खुद भी नहीं नाच सकते क्यों नाच की कारण हमारे खांदान में हमेशा कोई ना कोई अनर्थ हुआ है क्या मतलब यह देख यह मेरी मा की तस्वीर है मैंने सुना है वो बहुत अच्छा नाचती थी यह उनी के घुम्यों है मेरे नानो और नानी को मा का नाचना बिलकुल पसंद नहीं था लेकिन मा की जित के सामने उनकी एक नाचता तेयो कहा जा रही हो नाचनी आज से तुमारा नाचना बन नहीं मुझे नाचने से कोई रोक नहीं सकता मैं नाचनगी जरून नाचनगी मा ने नाच शुरू किया अचानक उन्हें खबर मिली कि नाना जी का दिलका दौरा पढ़ने से दिहान दो गया है दिदी दिदी आपको पेता जी गुजा गए सारी खर में कोहरा मच गया रिष्टदारों में उन्हें जी भर की कोशा उन्हें नाना जी की हत्यारी ठहराया इतना सुन्या है इसे कि नाचनग वाचनग जोड़े नाचना मन के सोता है लोग तुने तो रहत हैं सुनी उनका नाचना बंद कर दिया गया मजबूरां मा को उनकी बात माननी पड़ी फिर वो पिताजी से शादी करकर यहां आ गए मेरे पैदा होने के दो साल बात तक उन्हें नाचने का ख्याल तक नहीं आया लेकिन बात में उनके दिल में दबा हुआ नाचने का अर्मान फिर से जाक उठा मीना इतनी उदास क्यों मेठी हो क्या बहत है क्यों जी आप भी लिट्यों को अशुग मानते हैं देखिए रुट्य के बीना मेरा जीवन बेकार है अधुरा है आप चाते कि मैं ऐसे गुट-गुट के मर जाओ डैडी उनकी मन की बात चानते थे उन्हें उदास देखकर डैडी ने उन्हें नाचने की इजासत देदी क्योंकि डैडी को ना कहना आता ही नहीं था माख खेल उठी कर्श बातू कराग कर्षब कर्षब करď झाओ कर्षब करत다 पाद में डैदी ने दूसरी शादी कर ली मेरी ये ममी बहुत अच्छी है लेकिन जब उन्हें पता चला कि मेरी मा की मौत कैसे हुई तब उन्हें पक्का यकीन हो गया कि मेरी मा की नाचने के कारण ही दुरघटना हुई तब का दिन और आज का दिन मेरी ममी नाचने के सख्ट खिलाफ हो गई मुझे बड़ा अफसोस हुआ यह सब सुनकर अच्छे मुझे एक बात बता मैयूरी जब तेरे घरवाले नाचने के इतने खिलाफ है तो तो नाच की इतनी दिवानी कैसे हो गए यह मेरा दिवाना पन नहीं है वसंती मेरी जीवन की प्रेर्ना है शायद यह देन मेरी मा ने नाच का शब सुनते ही मैं दूसरी दुनिया में पहुच जाती हूँ मैं एक पाउँ धर्ती पर दूसरा आकाश पर रखना चाहती हूँ मुझे लगता है वसंती मैंने नित्य के लिए ही जनम लिया है समझ में नहीं आता मैं अपना अर्मान कैसे पुरा कर सकूंगी लगता है मुझे इस जिंदगी में नाच सीखने का मौका ही नहीं मिलेगा कमा है मयरी, मैं दान्स करने से भागती हूं, सिर्फ अपनी ममी डाड़ी के डर्स से मैं सीख रही हूं, और तो दान्स सीखना चाती है, पर अपनी ममी के जूते के डर्स सीखने ही पाती, आच्छा, तो तू ही है वह ततायामेच, जो उसे बिगाड रही है, तू चुप रहे ह का नाम है तेरा असंदी अरे नाम कुछ भी हो बोले देती हूं दुबारा मेरे घर के बच्चों को बिगानने की कोशिश मत करना चल जा यहां से अरे उसका मुझ क्या देख रही जाना यहां से तेरे जाने के बाद मुझे इस घर की शुद्धी करनी पड़ेगी चल जा खाबरदार चाहिए इसी लड़कियों को घर में घुसा आये तो हलो मैयूरी हलो बस के अंतजार हो रहे है हां बस वालोंने लाइटनिंग स्ट्राइक कर दिये लेकिन घंटे बर पहले तो बसे चल रही थी यह इंदोस्तान है बाई या एक घंटा पहले और एक घंटे बाद के पालेटिक्स में बड़ा फर्क होता है चलो मैं तुम्हें अपने मोटे सागी पर घर छोड़ देता हूं जी नहीं मैं पैदल ही चली जाओंगी यह जी नहीं तुम्हीं मुसीबत में डाल सकती है अब यू तो जगड़े के शुरुआ थोड़ी देर में लाठी चार्ज होगा फसाद हो जाएगा क्यों अपने अपने मुसीबत में डालती है सोच क्या रही हो आरे भाई हम दोनों एक ही कॉलेजर पड़ते हैं तुम्हें मुझ पर भरोसा नहीं नहीं ये बात नहीं है ये बात नहीं तो फिर बैटो मोरसागिल पर कॉम ओन यार तुमने डम शराट में कमाल कर एंदे इतने उंदा हावबा दुखाए कि छट से वर्च समझ में आ गए हां भी कामता खर में महमाना हुए हाना बनाना है यहां कहां आ गए ये मेरे मामा के इंस्टिटूट है मुझे उन से ज़रा एक जरूरी बात कर नहीं है मैं भी आ, अरे तुम भी मेरे साथ चलो ना, मैं तुम्हें इंसे मिलवा देता हूँ, आओ, आओ, कम, प्लीज, आओ, आओ, ममा, ममा, तुम बैठो, मैं ममा को बुला के लाता हूँ आओ, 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 पांची साथ एक दो ६वभभ टी चाथ पांचे साथ आथ खाथे खेटाथे, खेटाथे, खेट! नमस्टे, नमस्टे! तुम्हें दांस सीखा है? जी नहीं, लेकिन तुम दांस ऐसे कर रहे हैं जैसे सीखा हुआ है, हाव हाव बिल्कुल सही थे अरे मुहीरी, तु यहाँ? अरे वसंती, तु यहाँ दांस सीखती है क्या? मैडम, मैंने आपसे इसी पड़ासन के बारे में जिकर किया था, नाच की दिवानी है, मगर इसके घरवाले नाच को मनुझ समझते हैं वसंती ने तुम्हारे बारे में मुझे सब कुछ बता दिया है, तुमने देख देख के इतना कुछ सीख लिया, तुम तो कमाल की लग्ये हो ममा, इनको डंप शो में फरंस प्राइज मिला है, प्राइज तु छोड़िये, इतने उंदा हावबाव करती हैं कि मैं आपको क्या बता हूँ अच्छा, तुम्हें देखकर लगता है कि तुम बहुत अच्छी डांसर बन सकती हो, लेकिन किसी भी कला को सर्फ दूर से देख लेने से पूरी तरह हासल नहीं किया जा सकता, उसे किसी गुरू से तरीखे से सीखना पड़ता है, अगर तुम चाहो तो तुम जहां का डांस सीख सकती हो, ओ, wonderful, तु तु ये इंस्टिट्यूट जाइन कहीं ले, मयूरी, तु कैसे बाते करती हैं वसंती, तुझे तो सब कुछ मालूम है, ये नामुम्किन है, ये नामुम्किन नहीं है, मयूरी, लेकिन अगर तुम्हारे घरवालों कुछ वयम है, तो मैं राहू से ना करूँगा कि वो शानी महराज को निगल ले, वैसे मुझे पूरा यकीन है, कि तुम इस देश के सबसे मशूर और काम्याब दांसर बनोगी, क्या सोच रही है, मयूरी, जब तुझी नाच का इतना ही शौक है, तो पर सीख लेना, शौक तो बहुत है वह सुनते, लेकिन तुम तो ममी को जानती ही हो, नाच का नाम सुनते ही, उनकी दिमाग का पारत चड़ जाता है, पर ममी को बताने की क्या जूरत है, घर पर बता द कि मैं कॉलेज जा रही हूं, और सीधी इंस्टिटूट पहुच जाना, हाँ, बैटी ये मत समझना, कि मैं तुम्हे घरवालों को धोका देने की सला दे रही हूं, मित्य सीखना कोई पाप नहीं, ये तो बहुत बड़ी साथना है, अको तुमारी अपनी मा जंदा होती, तो मैडम की बात मानिये न, हाँ मयूरी, तुमारे लिए सुनेरा मौका है, ऐसे मौके का तुम्हे पूरा पूरा फाइदा उठाना चाहिए, भाई मेरा तो यही उसूल है, हाँ, कह देना मयूरी, ठीक है, जो नृत्यकला मेरी मा के साथ दम तोड़ चुकी थी, उसे मैं फिर स मेरी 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 के अचाहिए, बस चुट गय थी, ममी, चाहँ, परसों कॉलेज में जाना, क्यूँ? कुछ लोग तुछे देखने आ रहे हैं. अरे, खड़ी क्यों है? जाके हाथ में धोलेना? मुझे अभी शादी नहीं करनी है, पढ़ना है. आप से किसने कहा था मेरी शादी तै करने को? मैं शादी वादी नहीं करूँगी. हाँ? क्या बोली? शादी नहीं करेगी, तो क्या बाप के घर में बैठके कवे हकाएगी? मैंने कह दिया ना, ममी, मुझे अभी शादी नहीं करनी है. अभी मेरी एजुकीशन पूरी नहीं हुई है. मैं अभी शादी नहीं करूँगी. यही मेरा फैसला है. देख रहा है वो बेटी के लक्षन, कैसी आँखे निकाल रही है मुझे पर? लेकिन तुम तो कहनी थी कि लोग कविता को देखने आ रहे हैं? मैं पूछती हूँ, तुम सठ्या गए हो क्या? धींग की धींग, मैयूरी तो घर में बैठी रहे हैं, और छोटी बेटी का रिष्टा कर दिया जाए? करेक्ट, करेक्ट, कविता तो छोटी है. हाँ, लेकिन मैयूरी भी इतनी बड़ी कहां हुई है बहू. उसकी पढ़ाई लिखाए हो जाने दो. ब्याह कहां भागा जा रहा है? ये बात तो उनको बुलाने से पहले सोचनी चाहिए थी माजी. जितना पढ़ना था पढ़ ली. कॉलेज तो इसले भेज रही हूँ ताके लोग ये न कहें कि सौतेली माने नहीं पढ़ाया. अरे पढ़ाय का शादी से बढ़कर हो गई? क्यों जी? तुम सुन रहों के नहीं? अजी सुन रहा हूँ, सुन रहा हूँ. मयूरी के आज के रंग धंग देखकर मुझे तो डड़ लगने लगा है बाबा. हैरानी तो मुझे भी हो रही है. मयूरी ने इतनी सिद कभी नहीं की. पता नहीं, वो कॉलेग जाती भी है या नहीं. या आज कर के लड़कियों का तो कोई भरोसा ही नहीं. मैं तो कहती हूँ कि इस पे कड़ी नजर रखो. अरे नजर रखने के लिए उपर वाला भगवान ही बहुत है. उसके भाग्य में जो लिखा है, वो ही होगा. क्या बात है मयूरी? कुछ नहीं. बताओ न, मुझसे क्यों चुपा रही हूँ? मामी मेरी शादी करना चाहती है. अच्छा? कंगराचुलेशन्स. लाका देखा तुमने? मुझसे ज़्यादा खुबसूरत है, ज़्यादा पैसे वाला है. अगर है, तो तुम चाते हो मैं उसे शादी कर लो? फारण! इसमें क्या बुराई है? यही तो जिन्दगी है मयूरी. तुबारा यह बात मजाक में भी मत कहना. मैं तो ऐसा सोच भी नहीं सकती. मोहन, सब कुछ होते होए भी मेरी जिन्दगी गुरा कागस थी. मेरे अर्मान मेरे अंदर ही अंदर खुट रहे थी. मैं तो यह सोच पैठी थी, कि मैं जिन्दगी फर नहीं नाच सकूँगी. लेकिन तुमने मुझे हिम्मत दिलाई. मेरा साथ दिया और मेरे अर्मान पुरी की. तुमने मेरी वो मदद की है, जो शाद भबवान भी किसी की नहीं की हो. तो फिर मत मारे अलावा, अपने दिल में किसी और को कैसे जगा दे सकती हूं, मोहन. अपने दिल की बात कहने चाहिए, नहीं तुमने मुझे की खाने पड़ती है. इसलिए मैं आज तक तक तुमसे यह सब कहने से जजगता रहा. तुम मेरी है मयूरी, और जिंदगी भर मेरी रहोगी. हाई वसंती. हाई. हाई मयूरी. अरे वसंती, क्या हुआ, आज डांस प्रेक्टिस के लिए क्यों नहीं आई? मेरा तो इस डांस से पिंच छूड़ गया. क्या मतलब? मेरी शादी तै हो गई है. अच्छा, कंग्राचुलेशन्स. लड़का कौन है? राजे सकसेना. पढ़ा लिखा है, घर का रईस है, खुद मौकरी भी करता है. अब मैं आराम से घर बसाओंगी. चल, तेरी मुराब तो पुरी हो गई. अगले साल? हाई! अच्छा, स्टुबर! मैं मैरम से मिल के आती हूँ. पागल. इस मेने मेरी डांस की ट्रेनिंग खतम हो रही है. तो तो बड़ी लग्की है, मुझे तो दो मेने और सिखना है. अच्छा, स्टुबर! अच्छा, इस से बुरा और क्या करेगी? क्यों रही? इस घर में नाच का नाम तक नहीं लिया जाता. और तुम हम से छुपकर डांस कुल में जाती है? अरे, किस की मौत की तयारी कर रहे है, ये कमभख्त? अरे, डांटी क्यो हो? बच्ची है, इसे दांच सीखने का शौक है. तुम कौन होती है रोकने वाली? क्या? तुम ये मेरी मर्जी के खिलाप नाच सीखेगी? और तुम इसकी तरफ तारी करोगे? इसका क्या जाएगा? बया तो मेरा गरक होगा. देखो जी, इससे कह दो. इससे कह दो कि ये घर चोड़के चली जाएगा. नहीं तो मैं ये घर चोड़के चली जाओंगी. चली जाओंगी? हाँ? क्या कहा तुम ने? वही जो तुमने सुना. ये तुम्हारे आने से पहले इस घर में रह रही. ये याप पैदा हुई. ये क्यों जाएगी? हाँ, ठीक है. मैं ये चली जाते हूँ याँ से. सोतेली माजो ठेरी. अज इस घर से तो क्या मैं इस दुनिया से ही चली जाती हूँ? मयूरी? तुम ममी से क्या कहोगी? तुम कुछ बहाना बना देना. मैं भी कुछ नहीं बताऊंगा. ठीकी? इसका मतलब ये नहीं. कि तुम जो कर रही हो, मैं उसे ठीक समझता हूँ. मैं ये कहता हूँ कि तुम जो कर रही हो, वो ठीक नहीं है. मैं तु ये भी नहीं जानता बेटी. कि नाचना शुब है कि नहीं. मैं तो सिर्फ एक बात जानता हूँ कि अगर तुम्हारी मम्मी को पता चल गया तो क्या होगा बस सिर्फ उस से डरता हूँ इसलिए मैं ये राज उन्हें नहीं बताऊंगा मैंने कभी किसी का दिल नहीं दुखाया बीटी ये मेरी कमजोरी है और इसी कमजोरी की वज़े से मैं तेरी मा को खो बैठा मैं उसे बहुत प्यार करता था बीटी जब वो स्टेज पर पहली बार नाची तो उसके पिता की मौत हो गई बीटी अकर तेरी नाचने से भी कुछ ऐसा हो जाए तो तू दुबारा मत नाचना क्योंकि दुबारा नाचने से वो जलकर मर गई थी चल बेठी चल अम्मा क्या बेटा लोग कहते हैं कि उत्तर की तरफ सर नहीं रखते हैं तुम हमेशा उत्तर की तरफ ही सर रखती हो भाला क्यों बेटा मैंने जिंदगी में हमेशा वही किया है जिसको लोग मना करते हैं मुझे अंधव विश्वासों पर बिलकुल विश्वास नहीं अम्मा मैं मयूरी के बारे में तुम से कुछ बात करना चाहता हूँ हाँ बोलो मयूरी की मान ने बहुत प्यार से उसका नाम मयूरी रखा हो सकता है उसके दिल में यह अर्मान हो कि उसकी बेटी बड़ी होकर एक बहुत बड़ी डांसर बने लेकिन हम लोगों ने तो इस घर में डांस को अशुब बना रखा है मान लो अगर वो कई डांस सीख बैठे तो क्या होगा ठेंगा होगा अरे बेटा जो होना है वही होगा एक जोतीशी ने तेरे नाना से कहा कि वो पानी में लूप के बरेंगे फिर क्या था वो कभी तैरने नहीं गए रेल से भी नदी पार नहीं की कुए से एक माल की पानी तक नहीं खीचा और फिर हुआ क्या जानते हो एक दिन वो तगड़े पठे तामबे के लोटे में रखा हुआ पानी पी रहे थे एक घुट लिया ठसका लगा और मर गए अब बोलो उनकी मौत पानी से हो दी ती सो हुई यू है अम्मा तुमने तो एक बहुत बड़ा बोज मेरे सर से उतार दिया बोज है अरे तुम कहां से हारी हो इस घर में सब कुछ तो मुझे ही देखना करना पड़ता है ना कल मयूरी को देखने लड़के वाले आरे इसलिए मिठावे वाले के पास मरने गई थी अरे बेटी तू नहीं जाएगी तू बड़ी बात हो सकती है आप बैठी ना नहीं जाओंगी अरे बेटी तू नहीं जाएगी तू बड़ी पद हो जाएगी अरे तुझे इशादी नहीं करने तो मत कर कोई आज ही थोड़े फेल पड़ जाएगे जरा सी शकल दिखा दे बस हो गया और सुन अहां चल पहली और जल्दी स्कैर हो जा मैं बेटी को लेकर अभी आती हुँ अच्छा जगा लड़के की तनखा क्या है तनखा तो कोई भला और सेल की तनखा पूछता है श्रीमान जी और फिर तनखा में रखा ही क्या है असली चीज तो है ऊपर की कमाई है भी जैसे बाजी लड़की आ गई आ लड़की क्या है साक्षात महालक्ष्मी है पाउचो बैटी ठीके बेटी ठीके बैठो बैठो आज कल की कन्या है ना पाउबाऊचोना तो बहुत पुरानी रसमें बैटी तुमने बर्फी बहुत बढ़िया बनाई जी नहीं, यह मैंने नहीं बनाई, यह बनासी स्वीट मार्ट से आई है कोई बात नहीं बेटी, मुझे जब भी मिठे घुलक लगेगी, मैं बनासी स्वीट मार्ट से मठाई मंगवालिया करूँ अच्छा बेटी, यह तो बताओ, खाना बना तो बना ले भी होगी जी नहीं, मुझे खाना बनाना नहीं आता, मैं कोई बावर्ची थोड़े ही क्या है ना, मैंने अपनी बेटी को बहुत लाड प्यार से पाला है घर का कोई काम काज नहीं कर रहा थी इससे और फिर खाना बनाना कौन से मुश्किल बात है, हफते भर मैं सिखला दूंगे इसे बुज़र्गों ने ठेक ही कहा है बेंजी, मा को देखने के बाद लड़की को देखने की ज़रूर्थ ही नहीं पड़ती माफ किजी, ये मेरी अपनी ममी नहीं है अगर आपको मेरी मा को देखना है, तो आपको स्वच जाना पड़ेगा बेटी, इस रिष्टे के लिए, मैं इतनी लंबी यातरा पर जाने को तयार नहीं ये मजाग बहुत करती है भाई साब, कॉलेज में दो बरस से हसी मजाग की टॉफी जीत रही है आप टिस्कोडस को जाती है कि नहीं, मौडर्ण डांस आता है आपको ममी डांस को अशु मानती है, ये तो अच्छा हुआ कि आप महमान हैं, नहीं तो ममी आपकी जबान को करम चिम्टे से जला देती थैंक यू बेटी, तुमने मुझे, मेरे बेटे को, मेरे सारे खानदान को बरबाद होने से बचा लिया उठो, उठो, अब और क्या देखना सुनना बाकी रह गया है, चलो यहां से, चलो मेरी बात तो सुने शीफ़ा जब बंडे जी, अकर तुमा इन दैसार इस्ता लेकर मेरे घर पे आए, तो मैं तुम्हें मेरी, मेरी बात तो दादी मा ने तुम्हें बहुत अच्छा नुस्का दिया उन लोगों की जाने के बाद, ममी ने ऐसा तांडोड निंति किया, कि मैं तुम्हें क्या बताओ बस तुम्हारी ममी के और छुटी कर देते हैं, फिर रास्ता एकदम साफ हो जाएगा क्या मतलब? तुम्हारे डांस का एक पब्लिक परफॉरमस करवा देता हूँ, फिर वो क्या कर लेंगी? मुझे कच्छा खा जाएंगी, खर से निकाल देंगी तो क्या हुआ? तुम सीधी मेरे पास चली आना मैं जिन्दगी भर तुम्हारा साथ दूगा देखो मैयूरी, तुम्हें यह अधिकार नहीं है कि तुम दुनिया से अपनी जैसी महान कालाकार चीन लो तुम्हारी निर्दकलाब सिर्फ तुम्हारा ही शौक पुरा करने के लिए नहीं है बलकि लोगों की आत्मा को त्रिप करने के लिए भी है मैंने नाचना लोगों का दिल पहलाने के लिए नहीं सिखा है मोहन यह तो मेरी खुद की प्यास है यह तुम्हारी भूल है मयूरी जब दुनिया के बड़े-बड़े कला के पुजारी तुम्हारी पारिफों के फुल बांदेंगे तब देखना तुम्हारे पार जमीन पर नहीं परेंगे तुममारे चारु तरफ सोना इसोना बरसेगा उर उस वक्त तुम्हारी खुशी का ठिका नहीं रहीगा मेरे पास एक आदमी है मयूरी जो तुम्हारे शोख का बंदबस्त कर देगा मुझे टर लगता है मोहन तुम फिकर मत करो मयूरी इसी बाप पर मुझे एक शेर याद आ गया गिरते हैं शैसवार ही मैदाने जंग में वो तिफल क्या गिरेगा जो घुट्णों के बल चले लेकिन एक बात बताओ मयूरी तुम्हें मुझ पर भरोसा है की नहीं गोविना सापको चाहे दो मा तुम्हेरे नृत्य की उपासना अधूरी रह गई थी मैं उसे पूरी करना चाहती हूं इसलिए आज पहली बार में नृत्य करने जा रहे हूं जैसा घरवाले सोचते हैं अगर नृत्य अशुप है और कोई दुरघटना हो गई तो ये नृत्य कला पर कलंग होगा मुझे आशिरवात दू मा जो तुम्हारे पिता के साथ हुआ वो मेरी टेरी के साथ नहों पशिष्टमूनी का उशिक्राए दादी मा मैं जा रहे हूं अरत बगली तुता ऐसे कह रही है जैसे नहीं नहीं ससुराल जा रही है ठादी मा तुमको हमेशा ससुराल की ही सूचती है और कुछ नहीं सूचता यहां डादी हाँ बेटी बेटी तु आज बड़ी परिशान निज़र आ रही है तु थो मुस्कराती रहा कर इंजे तु मुस्कराती यह बहुत अच्छी लगती है डादी मुझे बहुत डर लग रहा है डर? हाँ आज बड़ी कठिन परिक्षा है डादी सब ठीक हो जाएगा बगवान की कृपा से तु अपनी परिक्षा में सफल होगी I wish you all the best Thank you daddy Thank you Don't miss you my child Congratulations Mayuri You have done it You have done it Thank you very much Mohan लेकिन मुझे बहुत टर लग रहा है पागल हो ही हो क्या तुम एक निकलता वास सूरज हो और निकलता वास सूरज किसी से डरता है क्या बस तुम देखती जाओ तुमारे यह Mohan तुमारे लिए क्या-क्या करता है You won't believe it But the entire national press has gone gone over you बाहर सब कैमरे से माले खड़े हैं कलके हर paper में news होगी A dancing superstar is born A star is born Wrong, wrong सूरज से कैसी धोनी लगती है लेकिन चाला के इसकी नसों में कूट-कूट के भरी हुई है यह देखे, देखे माजी घर से यह कहके जाती है कि college जा रही हूँ और जाके चुप-चुप के नाज सीखती रही अरे जमाने भर के सामने कमर मटका के इस घर में आने की तरी हिम्मत कैसे हुई बहू, अखबारों ने मयोरी की तारिफों के पुल बान दिये हैं इसकी photo भी छपी है photo चापने वालों का अर तारिफ के पुल बानने वालों का क्या जाने वाला है सत्यानास तो मेरा और मेरे बच्चों का होगा अभी तक तो इस घर पे बिजली गिरी नहीं बहू वा, वा, वा कितनी मशूर हो गई है मेरी वीटिया कितना नाम मिला है इसे आहाँ आप लोग उनको आज मालूम पड़ा है मैं तो तब से जानता था हमारी बेटी बड़ी होनहार है जब से ये डान सिखने जाती थी हाँ तुो तुमने पहले से मालूम था कि ये ना सिखने जा रही है हाँ तो तुमने मुझे क्यों ही बताया भूल गए अगर कोई अनर्थ हुआ होता, तो आपकी कोचने से पहले, मैं आत्माहत्या कर ली थी, अच्छा अच्छा, आत्माहत्या करने को तयार है, लेकिन अपनी घलती मानने को तयार नहीं, नहीं मम्मी, क्योंकि मैं जानती हूँ, मैंने कोई गलती नहीं की, मैं जिंदगी भर अगर आपको मेरे नाचने पर एतराज है, तो मेरे सामने एक ही रास्ता है, मैं उसके पास चली जाओंगी. देखा देखा, कैसे देख्षर में दिखा रही है, और तुम भी ख़या ख़ये सुन रहा है? इस घर में, इस घर में तो मेरे कोई सुनता ही नहीं. अब सोचने के लिए कुछ नहीं रह गया, मैडम. मैंने तो ममी से कह दिया है, कि अगर वो मुझे नाचने की इजाज़त नहीं देंगी, तो मैं घर छोड़ दूँगी. नित्य की बना में जी नहीं सकती, मैडम. मेरा केना मानू, अपना घर मत छोड़ो. क्यूं? तुम बहुत जजबाती लड़की हूँ, मैयूरी. नित्य की पीछे इतनी दिवानी, कि अपने घुंगरों के आगे तुम कुछ देख नहीं पा रहे हैं. मोहन भी एक तरह से दिवाना है. मैं मोहन की मा हूँ. मैं उसकी कमजोरियों को अच्छे तरह जानती हूँ. तुम ने अपने आपको मोहन को सोप कर बहुत नादानी की है. मोहन मेरी प्रेना है मैडम. उसके दिखलाए हुए रास्ते पर चलकर ही, आज मैं डांसर बन सकी हूँ. मोहन पिचाए आपको भरुसा नहो. मुझे है. अरे हम उसका नाच देखने नहीं जाएंगे. बस हो गया. मुझे समझाने की कोई जरूरत नहीं. जो जी में आता है करो बाबा. अरे जो लड़की मेरी बात ही नहीं सुनती. उसके लिए मैं अपना खून क्यों जलाओ. लेकिन आज से उसका मेरा कोई संबन नहीं. जो जी में आता है करे मेरी बाबा से. जी में आता है करे मेरी आता है. उद एहें आता है करें एा较. ज wr gordedy करें लो करें तैता है करें? कि प्मी कछर्डृ कि बुलो कि झावा सकतियां कि आसे कि ये झावा जावा सकतियां हिए प्मी कफ्मी कि ये दावा preferably कि प्मी कि रuds back कि ये था जई धे दो कि एलत सकतियां अब बताईये तो इस वोगत वो है कहाँ? Holy Spirit Hospital. आए, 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 आए! आए, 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 आए! आए, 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 आए,आए, आए, आओ, आए, आए, आओ, आए, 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 आप आए, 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 आए ! मोहन जी ? रहा ! पेहले यह बताऊं कि तुमने उसÖ फजल्ड वोंकिं के बारी में क्या influence' अए ? करके हम लोग ने रोपय कठा किये और वो टांग कठा के लेटी हुई है शो एनाउंस हो चुका है अगर ये शो नहीं हुआ तो लोग मेरी टांग तोर देंगे बैठी अरे डूंगरमल जी तुम तो बड़े मतलबी हो यार वहां उस बैचारी का पाउं कठ गया है और तुम्ह आई डूंगरमल जी ये हमारी नई डांसर मिस कल आ और यहां की मताजी जी इनके मताजी क्या सुंद्र नाम है सुंदरी मताजी है इं मैं डोंगर मलजी हूँ, यह जो कुछ में शो होने वाला है, यह सब मैं कर आ रहा हूँ अच्छा वाव वाव मोहन बाबू, क्या सेलेक्शन है आपका अलो अलो क्या हुसन है, क्या खुबसूरती है, क्या फिगर है कहा दम सिखा अपने? नहीं, सीखा नहीं, फिल्मों की दांस देख देखकर बस नाच लेती हूँ यह आपको सिर्फ फिल्मों को ही दांस आते हैं, भारत नाटीम, कथ्थात, कुछी पुडी, यह सब कुछ नी सिखा आपने? डूंगरमल जी, घब राते क्यों हैं, मोहन बाबू की महरबानी हो जाए, दो दिन में सारे डांस करने लगीगी अच्छा, अरे दो दिन तो यह कह रही है डूंगरमल जी, हम तो इन्हें एक दिन में फिट कर देंगे बिल्कुल, चलिए अकला जी, रियासल शुरू करें अरे, अरे डूंगरमल जी, यह क्या, एडवांस वगरा को कुछ मिला भी नी, और यह मेरे लड़की को लेके चले भी गए अरे, सुन्दरी जी, आप कह रही है, एडवांस की बाते आप कर रही है, अरे, आप हुक्म कीजिए, हम हर चीज आप पे कुर्बान कर देंगे बस, बस, बस कविता, मयूरी खाने पे क्यों नहीं आई? मैं बुलाने नहीं गई, शायदी से लिए नहीं आई होगी या फिर वो चा रही होगी, कि उसका खाना उसके कमरे में भेज दिया जाए जो लोग अंधे मूं गिरते हैं, उनकी सारी अकड़ धरी की धरी रह जाती है अरे, जो लोग बड़ों की बात नहीं मानते, उन्हें फर भुगतना ही पड़ता है दुरगा, प्लीज अरे, मैं तुम्हारी बेटी के बारे में थोड़ी कह रही हूँ, मैं तो कविता को समझा रही हूँ, कि भेज बड़ों की बात नहीं मानोगे, तो बात में रोना पड़ेगा अब बस भी करो अरे, क्या हुआ? शान तीचे खाना भी निखाने देते क्या हुआ? अरे, भगवान क्यों अरी, अगर प्यास लगी थी, तो हम इतने लोग घर में मरे पड़े हैं, हम मैंसे किसी को का होता? अपा ही जो गई, मागर अभिमान वैसे का वैसे ही है चल कविता, एकांज के टुकड़ उठा ले नहीं कविता, मैं उठा लूँगी कोई ज़रत नहीं, तु तो बस अपनी ही देखवार कर ले, हमारे लिए तुरी इतनी ही मदद काफी होगी भई अरे, बहू, मीठा बोलने में कुछ खर्च नहीं होता दिम्रात इस बिचारी के पीछे क्यों पड़ी रहती हो? आज इसे प्यार की ज़रूरत कल से ज़्यादा है ममी, आपने कहा था न, कि जो मैं नाची, आप मेरे पाउ तोड़ देंगी अब आपको वो तकलीफ करने की कोई ज़रूरत नहीं भगवान ने आपका काम कर दिया है आप में सिंदे की ठाद ही ना सुकूंगी, कभी नहीं, कभी नहीं अरे बिचिया, छुटके मलकिन की आदद तो तुम जाना था अगर उन्होंने कौनों नरम-गरम बात कहदी हो तो इका मतलब ही तो नहीं कि तुम भूकी रहो और देखो बिचिया, अगर तुम को कौनों चीज की जरूरत हो, तो हमको बुकार लिया करो, हम फौरन आजी रो जाएंगे तुम मुहन से मिले क्या, गोविन दादा? हाँ, गय रही बिचिया, बोले के आजकल बहुत काम में हैं फुर्सत मिलते ही हफ्ता दस दिन में आ जाएंगे हफ्ते दस दिन में? हाँ, अब चलो खाना खालो, बहुत देर हो गई, चलो चलो उठो आओ आई जाओ पिले ओ क्यों जी क्यों जी क्या तुम भी यही सोचते हो कि दूसरी सौटेली माओं की तरफ मैं भी निर्दई हूँ देखो न, उसने मेरा कहना नहीं माना और मुसीबत मोल देली जब ही मैं उसकी बैसाखी देखते हूँ मेरा खून खुलने लगता है तुम मुहन से जाके बात तो करके देखो अगर उन दोनों की शादी हो जाए तो मैं गंगा नालू पन्नित भूलेनाद भी कह रहे थे के कविता के लिए उन्होंने बहुत अच्छे अच्छे लड़के देखे है एक काम करो ना तुम कली जाके बात करो मुहन से सुन रहे हो ना हाँ हाँ कल चला जाओंगा Mr. Mohan Yes मैं ज्यानेश्वर पिशाद हूँ मैं यूरी का पिता Oh Hello Meet my girlfriend कला इसने मयूरी के जगर ले लिए नमस्ति Mohan जल्दी आना आप फर्माई मैं मयूरी के बारे में तुमसे कुछ बात करने आया हूँ हाँ कीजिये उसकी शादी के बारे में अच्छा मयूरी शादी कर रही है यह सुनके तो मुझे बड़ी खुशी भी साब आप जैसे बुजर्गों का आश्रवाद मिल जाए तो मैं भी कला से शादी कर लूँ क्या तुम कला से शादी करना चाहते हो जी आप बिलकुल आप चौक्यों गए अरे साब कला के हाथ पाओ बिलकुल साही जलामत है हाँ यह तो ठीक कह रहा हूँ कला रपाइस नहीं है तांक यू कुमा चलूँ माफ कीजेगा मैं जराव बिजी हूँ यह क्या भारती जी मैंने तो सुचा था कि आप उसकी माँ है आप उसको समझा पाएंगी आप भी ऐसा कह रही है देखिए मयूरी ने अपनी जिंदगी उस पे निचावर की हुई है यानेश्व जी मैं तो आपसे शमा मांगने के सिवा और कुछ नहीं कर सकती मैं मयूरी की दिल की बात जानती हूँ लेकिन शायद आपको यह नहीं पता कि मयूरी को मैंने मोहन के बारे में आगा कर दिया था इसका मतलब यह है कि वो आपकी वे परवा नहीं करता जी नहीं वो दुनिया को ऐसा चश्मा लगा कर देखता है कि उसे अपने सिवा और कुछ नज़द नहीं आता मेरा बेटा मोहन इस नई पीड़ी की खुदगर्जी की बहुत अच्छी मिसाल है मैं उसे नहीं बदल सकती इस मामले में उससे बात करने का भी कोई पाइदा नहीं मैं माफी चाती हूँ दुर्गा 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 अरे उफो तुस्से किसने काता दर्वाजा खोलने को हर जगा आपनी लंगली टांग अशेटी फिरती बेटी मैं गुशा नहीं कर रहा था देख तो ठीक से चल नहीं पाते न घर में और लोग भी तो हैं तुझे दर्वाजा खोलने के क्या जरूरत पड़ी थी चल बेटी क्या हुआ जी लड़का मिला लड़का कौन सा लड़का आजी मोहन ओ मोहन हाँ मैं डान स्कूल गया था लिकर उससे मुलाकात नहीं हुई वो शेहर से बाहर गया हुआ कब लोटेगा शायद कल हाँ अच्छ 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 मैं उसकी मां से मिला बहुत मीठा बोलती है वो बहुत अच्छी है वो और तुझे तो बेहत चाहती है क्याने लगी ये बातें तुम मोहन के आने पर हुई और मुझे कल फिर बुला है लेकिन मोहन गय कहा है दिली नो नो शारी भोपाल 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 गया है हां परता नहीं इन श्रिमान भुलक करने क्या पूछा होगा और क्या जवाब पाया होगा कमलेश्वर जल्दी चलना हाँ आँ जल्दी जाओ जल्दी जाओ जाओ जैशी क्रश्न वहन जी क्या लेंगे पंडी जी चाहे ठंडा कुछ कुछ नहीं कुछ नहीं पहले काम की कुछ बात कर ले मैंने आपकी बेटी कवीता के लिए बहुत यच्छा लड़का देखा है अच्छा अरे इंजिनियरिंग के तीसरे बरस में पढ़ता है वो गंगा जल में गूंद के बनाया है भगवान ने उसको 24 बरस का हो गया परंतु आज तक उसने अंग्रेजी फिलम तक नहीं देखी जो कभी कभाक मेरी पंडेतायन तक देख लेती है और तहिस क्या मांगते हैं? अरे उसकी चिम्ता आप मत कीजी बहन जी मोल भाव करके टिका लेंगे कहीं पर अच्छा हुआ चलो ये तो सब ठीक हो गया ये कट्चन है पंडेत जी बड़ी लड़की जो कवारी बैठी है अभी तक क्या करें? इसका तो रिष्टा हमने एक जगा पका कर दिया था लेकिन इसी की नखरों के वज़े से वो रिष्टा तूट गया अब जब तक मयूरी से पिन नहीं चूटता कविता की शादी कैसे करें? अरे बहन जी बस आप हा कहिए तो मैं आपकी बड़ी बेटी का भी कही तोड जोड कर दूँगा लेकिन बड़ी बेटी कवारी बैठी है इसलिए हम कविता के लिए आये हुए रिष्टों को कब तक ठुकराते रहेंगे बाद में कविता के शादी में भी बाधा पड़ सकती है कोई बाद नहीं पड़ेगी पंडीची मैं इस छगड़े को तो ही दिन में निप्टा के रहूंगी चनावले गरम गरम चनावले गरम चनावले फेस रीडिंग सर फेस रीडिंग आपकी शकल देखकर आपकी समस्य के बारह मझा सकता हूं सर ट्राई नहीं सर, एक बार ट्राई कीजी आपके कल, आज और कल के बारे में बता सकता हूँ आपके चिंता दूर कर सकता हूँ, सिर्फ दो रुपे में विस सटिस्टेक्सिन ग्यांग टेक, ठीक सुना बताओं तो दो रुपा वापस सुबर मस्त भवा, भाई साब अब अपने पसंद के एक फूल का नाम लीजी गोवी का फूल, गोवी का फूल, कले फुरावर, बेरी गूड, अब अपने पसंद के एक रंग का नाम लीजी लाल रंग, लाल रंग, गोफू लारा, गोफू लारा, लारा, बच्चे तीन बच्चे हैं, दो बेटी हैं, एक बेटा है ओहो, भाई साब आप क्यों बता रहे हैं, ये तो मैं बताने वाला था बड़ी बेटी की शादी नहीं हुई फिर बताया, भाई साब यही आपकी चिंता है, बड़ी बेटी की शादी नहीं हुई साले ने दोखा दिया दोखा ये मुझे मानूम था बात बिल्कुल साफ हो गई किस्तन क्लियर अब मैं बताता हूँ कि आपको क्या करना है क्या करना होगा बताता हूँ सर बिल्कुल यही प्राबलम बाबू बनारसिलाल बेकल का था हाजी हकीम हजमल का था, सबको एकी तरकीब काम आई, अगर वो आपके बेटी से शादी नहीं कर ले तो मुझे फिर कहना तरकीब क्या है वो तो बता डिशूं डिशूं? तो मेरा नाम उदैभान सिंग से बदल कर टिकिया चोर रख दीजेगा टिकिया चोर, टिकिया चोर कमान, कमान क्यों, राजकर, अरे नाश ये क्या कर रहे आँ? ये लड़की को धोका देगा अरे आपने ये पाप रहे तुसकी जिन्दी की से किलवार करेगा कमान, मैं तुझए चोरूँगा लगए तिरा ये मज्ञा, मैं इसे जिन्ना नहीं खोरूँदो चाओ ये उये पहतन किऊसर किया है? अचाओ, कोई है ये पुलीस पुलीस अबे? काई को बूम पट रहे लो तु मैं आ गया भोल पहले बता तू इतने रात को क्या कर रहा है, इतना टाइम होगिया, मुझे पता ही नी चला, मैं गर जा रहा हूँ तेरा आत में क्या है? मुंफली मुंफली? काजु भाले को नहीं होता है तेरे को? फटी जर साल है नाम कहे देरा? मेरा नाम ग्यानेशर प्रशाद एड़ोकेट है, मैं हाई कोट में प्रैक्टिस करता हूँ माप करना, माप करना, घंती हो गया, डबल घंती हो गया, आपके लिए रिक्षा मंगाता हूँ रिक्षा में आप क्या सफर करेंगे, मैं आपके लिए टेक्सी मंगाता हूँ टेक्से, टेक्से, आप फिकर ने करें साब, मैं बोलेगा ने, मीटल मी डाउन ने करेगा वो सब रहने दो उसकी कोई जुरूरत नहीं, आगे से मुंख़ली खरीद के खाना सीखो खरीद के खाना सीखो, खाता है क्या मुंख़ली, और मेरे को लिंख कबसे राह देख रही हूँ, इतनी देर कहा लगा दी? हाँ, ज़र देर तो हो गई अच्छा, मोहन मिला की नहीं? नहीं, मोहन अभी लोटा है नहीं लो, इतनी सी बात मालूम करने मैं इतनी देर लगा दी? भाई, मोहन से मिलने के लिए मैं स्टेशन गया दस वजब ट्रेन आई सारी ट्रेन छान मारी और मोहन नहीं मिला और मोहन क्यों नहीं आया? ये पता करने के लिए मैं डांसिंग इंस्टीट किया वहाँ पता चला कि भोपाल में मोहन के किसी चाचा की डेथ हो गई वो दस बारा दिन नहीं आये ज्याने श्वेट, चाचा मारा या चाची? चाची, हाँ? ओ, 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 माँ, चाचा हो या चाची हो हमें क्या फरक पड़ता है? नतीजा तो हमारे लिए ये निकला कि दस बारा दिन हमारे हाथ नहीं लगेगा वो अचाची, हाँ? फैंटास्टिक, स्प्लेंड़, वन्डरफॉल कला, तुम अगर स्टेच में भी ऐसा ही नाज गई तो पूरे देश में हंगाम हमचा तो गी थैंक्यो रुपिया शौरत के पीछे भागता है एक तरफ दौलत है, दूसरी तरफ मैं तुम्हें और का चाहिए? ओ मोहन जस्त मिनिट हलो मैयोरी मुझे तुम से कुछ बात करनी है चलो हाँ, बोलो मैंने कोविन दादा को कई बार तुम्हें बुलाने के लिए भेजा तुम मुझे से मिलने क्यों नहीं आए? मैंने सोचा तुम से मिलना बेकार है इसलिए नहीं आया क्या मतलब? देगो मैयोरी, तुम स्टेज पे अच्छी खासी नाच रही थी बदकिस्मती से तुमने अपना एक पाउं खो दिया तुम ऐसा चाहती थोड़ी थी, फिर भी हो गया अब सब कुछ देखते जानते हुए मैं अपनी जिंदगी को तुम्हारी जैसे लगरी के हवाले कैसे करता हूँ? दॉक्टर ने तुम्हारा पाउं काट दिया क्योंकि अगर वो पाउं न काटता तो तुम्हारी जिंदगी खत्रे में पढ़ जाती है इसी तरह मैंने भी अपनी जिंदगी से तुम्हें काट कर अलग कर दे तुम्हें मेरी बातें कड़वी तो लग रही हैं पर सच्चाई तो सच्चाई है, अर्मान, मंजिलें, इश्क, मुहबबत, ये सब फालतू बाते हैं, ये सच्चाई है, तुम्हारे साथ जिन्दगी गुजाने का मतलब ये है, कि मैं भी तुम्हारे ही तरह जिन्दगी भर लगाता है, है कि मैं, तुम अगर ठीक से चल फिर नहीं सकती, तो क्या ये जरूरी है कि मैं भी ठीक से नहीं चलू, तुम्हें शायर मेरे बाते बड़ी अजीब लग रही है, तुम सोच रही होगी, मैं बड़ा कमीन आद्मी, मैंने तुम्हे धोका दिया है, लेकिन कोई भी समझदार आप भी मुसीबतों से दूर लेकिन तुमने तो जिन्दकी भर मेरा साथ देने का वादा किया था ना, वादा, हाँ हाँ उस दिन किया था, उस दिन तुमने भी वादा किया था, और चाहे वादा मैंने किया हो या तुमने किया हो, अगर सब कुछ ठीक ठाक रहता तो मैं तुमसे जरूर शादी कर लेता अगर वादा न भी किया होता लेकिन उस वक्त मुझे सपना थोड़ी आया था कि तुम्हारा ये आक्सिडेंट हो जाएगा वो तो शुकर है भगवान का कि हमारी बात दोस्ती था की रही कहीं आगे बढ़ जाती तो तुम तो बड़ी मुसीबत वाज गई थी अब इतना तो है कि तुम मुझे आराम से भूल सकती हो कोशिश करो ये कोई मुश्किल काम नहीं और मैं भी भूलाने में तुम्हारी मदद करूगा और मैं वादा करता हूँ कि अब मैं तुम्हारी जिंदगी में कभी नहीं आऊँगा गुट बाई एंड पेस्ट अफ लाग्ट भुट जुट正 कि अब मैं उड़ाि पर्मने खाव फ्यूबगा झाल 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 आपका बीटा के लिए लिरका ढूंद लीचे ये तुम क्या के लिए वीटी? मैं मुहन से मिल आई डाडी उसने फैसला किया है कि वो एक अपाहिज लड़की के साथ जिन्दगी नहीं गुजार सकता मैंने फैसला किया है मैं जिन्दगी भर शादी नहीं करूगी क्या कहा उस माटी मिले दे? तुमुझे ले जा उसके पास मैं उसके होश्टिकान लगा दूगी भगवान करे उसे दो मुसल जैसी चांगो वाली पत्नी मिले जो उसे सुबह शान ठोकर लगा सके उसने नहां कहा तो तु अपना दिल क्यों मैला करती है बिटिया? मैं ढूंदूगी तेरे लिए चांद की टुकणे जैसा वर भगवान ने चाहा तो एक ही दिन विदा करूगी तुझे और कविता को और वो भी बड़ी धुन धाम से दादी माँ, आप मेरी शादी का ख्याल छोड़ती ची कविता की शादी करती ची? बहन जी, नमस्कार जज्मान जी, सब सत्या नास हो गया श्रीमान जी क्या हो अपंडी जी? वो अपने नासिक वाले राम प्रसाद जी है न? हाँ, हाँ, क्या वह उन्हें? अब मैं क्या बताओं बहन जी, आप खुदी पढ़ लीजिए वो कहते हैं कि आपके खांदान में एक बिन ब्याई बड़ी लड़की भी है जो बिलकुल आवा रहो गई है और स्टेज पर नास्ती फिरती है और किसी मोहन के साथ फसी हुई या पकते हो क्षमा चाहता हूँ श्रीमान जी परंतु मैं तो वही कह रहा हूँ जो उन्हों ने मुझसे कहा वो तो बगवान की कुरुपा हुई बहन जी कि मैं वहाँ से बचके निकल आया वरना वो तो जूतम पैजार पर उतराये थे और कह रहे थे कि तुम ऐसे गिरे हुए कि खानदान का रिष्टा लेकर हमारे पास आये क्यूं अब मेरी समझ में नहीं आता है बहन जी कि क्या किया जाए इसका तो एक ही उपाय है कि मैं अपनी बेटी को लेकर समंदर में डूप जाओ मैयूरी तो जिंदगी पर कुआदी रहकर हमारे पल्लों से बंदी रहना चाहती है रोज रोज के इताले सुनने से तो अच्छा है कि हम लोगा आत्मे अच्छा कर ले तभी हमारी दुखों का अंत होगा ये बग्मार वहत क्यों नहीं देता मैयूरी तो जिंदगी पर कुआदी रहकर हमारे पल्लों से बंदी रहना चाहती है रोज रोज के इताले सुनने से तो अच्छा है कि हम लोगा आत्मे अत्या कर ले तभी हमारे दुखों का अंत होगा अब मैं सब कुछ देखते जानते हुए अपने जिंदगी को तुम्हारी पैसाकिय को हवाले कैसे कर तुम्हारा पाओ का तुम्हारे साथ जिंदगी गुजाने का मतलब यह है कि मैं भी तुम्हारी तरह जिंदगी भर लगा तक है कि नहीं कोविन दादा कोविन दादा पिटिया तु का बात है चलो दादा कहां वो भी आधी रात को भारत वर्ष में स्वतंत्रता आधी रात को ही आई थी मेरे ले भी अपनी आजाद जिंदगी शुरू करने का समय यही है पिटिया तनिकम को साफसा बताओ जाना कहा हैं मालूम नहीं यहां सबने मुझे अपाहित समझकर मेरे तरसकार कर दिया है सब मेरे उपर तरस खाने लगे हैं मैं किसी की तया पर जीना नहीं चाहती किसी पर बोज नहीं बनना चाहती इसलिए मैं अब भी इसी वक्त यह शेह छोड़कर जा रही हूँ अरे बिटिया मलकी ने दो चाल बाद गुस्से में कह दी उपके लिए घर छोड़के कहां बटकाओगी दादा बच्पन से तुम नहीं मुझे पाला है मुझे यकीन है कि मेरी इस हालत में तुम मेरा होसला पूपने नहीं दोगी इसलिए मैं तुम से पूच रही हूँ के तुम मेरे साथ चलोगी की नहीं नहीं तो मैं अकेले ही चली जाओंगी मुझे नहीं बिटिया हम तो कैले नहीं जाने देंगے हमारी गोदी अभी तक तेरी बच्पन की यादों समय क्रही है पिटी हम चलते हैं तेरे साथ, अभी चलते हैं, ठेरो, हम चलते हैं अरे लोग तु यही कहेंगे न, कि मैं सौतेली मा हूँ, इसी रहा पाईश बेटी को घर से निकाल दिया वो तु यही चाहती थी कि दुनिया मुझे को से, आखर, आखर मैंने क्या कहा है उसे अगर एकात करवा शब्द कह भी दिया, तो क्या मुझे को एधिकार नहीं, जनम नहीं दिया तो क्या हुआ, आगर पाल पोस कर तो मैंने ही बड़ा किया उसे जी जी जी, हम तो कहीं मुझ दिखाने के लाहे के नहीं रहे मैं तो कहती हूँ, कि अब तो कविता की शादी के बाद भूली चाओ, कौल ले जाएगा उसे, जिसकी बड़ी बेंट नौकर के साथ घर चोड़के चली गई बहू, तुम्हारे मच्चों का भविशन ना बिगड़े, इसलिए यहां से चली गई वो जब यहां थी, तो उसका जीना दूबर हो गया था उसे यहां प्यार नहीं, बिक्षा मिल रही थी अब जब वो यहां नहीं है, तो उसे हम क्यों कोसे है कहीं ऐसा दूबर, कि उसका दुख हमें खायल कर दे भवान उसकी रक्षा करे, वो जहां भी रहे, सुखी रहे हाँ, हाँ, सुखी रहे सुनिए, आप जाके भूलानाथ पंडित को बुला के लाईए इससे पहले के लोगों को पता चल जाए के मयूरी घह चोड़के भाग गई है हम को अच्छा लड़का देखे, कविता किशाती जल्दी से जल्दी कर देए चाहिए, अरे जल्दी चाहिए न आई, चुप भी हो जा, वसंती अरे वसंती देखो, रोल जा रहा है, चुप करा इसके यह बदमाश तुमसे चुप नहीं होने वाल है लाव इससे मुझे देदो, तुमसे राम रोद देखने चाहिए कहिए श्रीमोती वसंती पांडे यही रहती है न जी हाँ उससे कहिए मयूरी आई है अच्छा, आप अंदर आएए न, आएए चलो पसंती, कोई मयूरी जी आए क्या, मयूरी, अरे मयूरी आई है, बबर जरही से, मैं अपनी आई पसंती, मयूरी, मयूरी, यह कैसे हुआ, काम हुआ, तुम्हे मुझे पताया नहीं अरे पगली, मैं तुझी रुलानी थोड़ी ही आई थी मैं तो अपने आशू पुछवाने आई थी और तु खूद रोने लगी नए सच मच, भगवान बहत निरदई है जी-जाजी, महरबानी करके मुझे कोई छोटी-मूटी नौकरी दिलबा दीजे नौकरी? तुझी नौकरी करने के क्या जरौ थे? तु हमारे साथ ही रहे? हाँ, आप हमारे साथ यही रहें न अरे पगली, तुझी इस घर पर पूरा अधिकार है मैं जो खर छोड़कर आई हूँ उस पर भी तुमेरा पूरा अधिकार था अगर मुझे किसी के साथ ही रहना होता तो मैं डेडी मम्मे के साथ न रहने थी मैं खुद अपने सहारे जीना चाहती हूँ अपने सहारे जीना चाहती हूँ I understand मैं तुम्हें उसी कंपनी में काम दिलाने की कोशिश करूँगा, जहां मैं काम करता हूँ थांक यू गोविन दादा ओ गोविन दादा अरे मिटिया, अरे आए गए मिटिया बैठो बैठो लाओ हम तोरे वस्ते चाय लाते हैं अरे चाय बाद में पहले तुम्हें धर आओ बोलो बैठीया का बात है ये लो, मेरी पहली तंखा अरे वाँ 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 हमार बैठीया की कमाई की पहली तंखा जीती रहो बैठीया, खुस रहो आज आज सम खीर पूरी बनाएंगे बदाम बिस्ता डालके हलुआ बनाएंगे बड़ी खीर पूरी की तयारी हो रही है दादा, क्या बात है? अज़े बीटिया को ही देखो, आज पहली तंखा मिलिये अच्छा, बबारको मियोरी, थैंक्स अरे गोविन दादा, बसंती आई है, इसे चायवाय तो पिलाओ अरे हाँ, मबई करबा करम चाय अपनी बसंती बीटिया को पिलाते और हाँ देखो, उपके बाद तुम तरी देनों बाहर गुम फिराना इतेमें सांगे याला केंगे, बपिटिया देको तुम काना बीडरी काना! आच्छा को बिंदादे! इस ओर शेखो, बाहिए! मैरी, कहाँ खोगे? वसंती मैं नाचना चाहती हूँ, नाचना चाहती है तु तुरह दिमाग तो नहीं खराब हो गया, 24 गंडे नाच के बारे में सोचती रहती है मुझे पता है यह आसान नहीं है लेकिन जिस दिन मुझे यखिन हो गया कि मेरी नाचना नाम मुमकिन है इस दिन मेरी जीने का कोई मतलब नहीं रह जाएगा हाला अच्छा समझूता कर ले मेरे वहना खुट-खुट के मैं जाएगे समझी तो नहीं झानती वसंती कि नित्तो के वज़े से मेरे जीवन में कितनी तुफान आये है हाला आत्मे आज मुझे इस मोड पर लाकर खड़ा कर दिया है ऐसे ही मैं मर गए तो ये बुजदली की मौत होगी और ऐसे ही चीते रहे तो ये बुजदली की सिंदगी होगी वसंती मैं नाचना चाहती हो वसंती मैं नाचना चाहते हो अजये चाहती हो अरूथ ये के माईरी ? तो तो बच्छों की तरह रोने लगी निये है ढूठीशा मैरी हो ते ये मेरी चलो निये है चलो हँसो कल कर दो? हाँ और और हुआ हाँ कर दे लुए हाँ कर दो, हाँ कर दो? हाँ... पसंती, बस्पची को डिक हाँ, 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 अ, हाँ अचिन अचिन आपन, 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 आपन देखा वसंती, उस बच्चे में भी बाहो की खिलाफ देरने की लगन है, तो मैं क्यों हिम्मत हारूं, वो कितनी बार फिसल फिसल कर गिरा, फिर भी हिमत नहीं हारा, कितनी बहादुरी से उपर चड़ गया, चल वसंती, उसे मिलते हैं, चलो, बेटा, शाबाश बेटा, तुम में डर नहीं लगा, नहीं, अगर डरेगा, तो जिन्दगी में उपर कैसे जाएगा, मैंने अपने बेटे को डरना सिखाया ही नहीं, आप चाहे तो यह उपर से भी कूच सकता है, यही क्यों, मैं भी कूच के दिखा सकता हूँ, आईए, देखिये, आप यहां से कूच सकती मजाग करने की कोशिश कर रहे है क्या मिस्टर, आपको इसके बैसाखिया नहीं दिखा देती, बैसाखिया देखने के बाद ही तो सवाल किया, आप कहें तो फिर से कूच के दिखला दू, कूच के आप कौन सा तीव मार लेंगी, आपके तो दोनों पैर सलामत है, जी नहीं, मेरा एक ही पैर है, ये देखिये, ये क्या है? इसे जैपूर पैर कहते हैं, ये मेडिकल साइंस का कमाल है, आप चाहें तो ये बैसाखिया फेक सकती है, इसके लिए मैं आपको जैपूर में एक पता दे सकता हूँ, मुझे पारण दीजी, प्लीज, डॉक्टर सेथी दुनि अबर से उनके पास आते हैं, उस अस्पताल के इंचार्ज, डॉक्टर कासलिवाल के नाम, मैंने ये खत लिखा है, ये उन्हीं दे दीजिए, थैंक्यू, थैंक्यू परी मच्च, डॉक्टर, डॉक्टर साब, ये सब काम के लिए खर्चा कितना आ जाएगा? जैपूर पैर और अस्पताल का कोई खर्चा नहीं, फिर भी आने जाने रहने वगरे के लिए 10-12,000 रुपए साथ में होता अच्छा है, यानेश्वर, जी अमा, तुम कोई मकान किराय पर ढूंग लो, क्यो? मैं एक घर बेचने जा रही हूँ, क्या? मुझे तीर्थ यात्रा पर जाना है और यात्रा में 10-12,000 रुपए से कम खर्च तो थोड़े ही होगा? क्या बात कर रही है माजी, कितनी स्पेशल बसी जाती है, 1000-2000 में रिशिकेश से कन्या कुमारी तक की दर्शन हो जाएंगे, है न जी? हाँ, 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 दो हजार में यात्रा तो हो जाएगी, पर मुझे 10 2000 रुपए वैश्णों बेने पर चड़ाने है, 2000 रुपए अब मैं तुमसे 12,000 रुपए तो नहीं मांग सकती, इसलिए मैंने सोचा कि घर बेच दू, घर तो मेरे नाम है न, हाँ, है न, हाँ, हाँ माजी, सो तो है, लेकिन माजी, मैं ये सोच रही थी, कि कि कविता की 12,000, नहीं तो मकाने वाला तो यार रहे है, अचा ठीक है मा, मैं 12,000 का इंतिजाम कर देता हूं, कल ही चाहिए, हाँ इमा का हो बढ़ की माल किंग, तो क्या देख रहा है, लो बिटिया, ये 10,000 रुपए, 10,000, तुमारे पास इतने रुपए कहा है, अरे मैंने तेरे बाप से कहा, कि मुझे मकान बेचना है, आए, हैं क्या, वो मकान तेरे दादा ने मेरे नाम किया था न, तेरे डाडी मुमी बहुत चट पटाए, पर मैं टच से मस नहीं हुई, तब फट से रुपए जटक दिये, बिटिया, तु जैपूर जाके नया पैर लगवा के आजा, फिर उसी पैर से उस ससुने मुहन का मुझे कुचल देना, तब मुझे शान्ती होगी, लेकिन तुमें जैपूर पैर के ब बेटी, तु कल ही जैपूर चली जा, मैं भी तेरे साथ आती, लेकिन मैं तेरी क्या मदद करूगी, उल्टा बोज बर जाओंगी, तो इस नाला कोई साथ ले जा, इतने मैं मैं तीज स्यात्रा पर जाकर सारी देवी देवताओं के दर्शन करके आओंगी, तेरे वापस आते दादिमा बास सुनिये, कहिए, मैं डॉक्तर कासलीवाल से मिलना जाती हूँ, क्या बात है? मैं उनके लिए डॉक्तर शंबूनाद का लेटर लाई हूँ, डॉक्तर शंबूनाद? कैसी हो वो? ठीक है, अरे हो मेरे क्लासमेट रह चुके है, मेरे नाम शेशबूशन है, इस हास्पिटल में डॉक्तर हूँ, नमस्ते, डॉक्तर साँ, नमस्ते, आओ, मैं तुम्हें डॉक्तर कासिवाल से मिला दूँ, आओ. फिकर मत करो बेटी, तुमारा काम हो जाएगा, तुमारा पहुँ ठीक से फिट हो जाएगा, और तुम ठीक से चल सकोगी. डॉक्तर शाशी, ये सर, आप इने वरक्शॉप में ले जाएगे, इनका पाउट ठीक ठाट फिट कराईए, और मुझे बता दीजिए, ओके सर, आओ बेटी, थैंक्यू डॉक्तर. धानसे, आओ, इनके पयर का नाप लो, समस्ताइएगे? ये पर्दे गई है? आओ, बेटी, आजाओ. अरे, लक्षमी? आई! देखो, मैयूरी आगई. बेटी, ये मेरी पतनी है. नमस्ते. नमस्ते जी. नमस्ते. तुम्हारे बारे में डॉक्टर साब ने सब कुछ बता दिया है. तुम इसे अपने ही घर समझो. आप लोग मेरे लिए कितनी तकलिफ उठा रही है. मैं आप लोगों का ऐसान कैसे चुकाऊंगी? इसमें अहसान की क्या बात है बेटी? वक्त पढ़ने पर एक दूसरे के कामाना ही इंसानियत है. चल बेटी, तुझे तेरा कमरा दिखा देती हूँ. चल. टॉक्टर साप, परदेश में आप हमका भगवान के रोप में मिल गए. वो इन दादा, क्या बात कर रहे हो? जाओ, जा के आरम करो, जाओ. जाओ, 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 जाओ. जाओ, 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 जाओ. तुमने बहुत जल्दी सबकु सीख लिया है. शाबाश. अचाई, पिर कली सी ठाम आना. नमस्ट अच्छा मेंगा, नमस्टे. ममा? हाँ, मोहन? कला का डांस प्रोग्रेम फ्लॉप हो गया. मैंने बाकी के सारे शोद भी कैंसल कर दिया. मैं तो कला को देखते ही समझ गई थी, कि ऐसा ही होगा. बेटा, नित्ते के लिए कसा हुआ शरीर ही काफी नहीं है. साधना और ईश्वर के क्रपा की भी जरूरत होती है. अब आप ही बताये ममा, मैं क्या करूं? दूसरी मयूरी कहां सिलाओं? तुम्हें तो शायद दूसरी मयूरी नहीं मिलेगी, लेकिन दुनिया को मिल सकती है. अगर मयूरी दुबारा मयूरी बनकर वापस आ जाए, तो म खड़िवा जाए, पैर सिजा किजी, बेजी, इन वास को पकड़कर वहां तक चलो, चलो को उत्तर धुडूरा है, डॉक्तोर साँप। कोई बात नहीं, शुरु में धुड़ा धरत होगा. आँ, कमान, कोशे करेवेगी? चलो, चलो पेटी अब यहां से वहां बापे चलकर जाओ नहीं डॉक्टर अब मुझे नहीं चला जा रहा है ठीक है आज के लिए इतनी काफी है तुम घर चली जो गोविन दादा जी अब ये तुमारी जिम्मेदारी है कि पिटिया को सुभा शाम दो दो घंटे चलने की प्राक्टिस करो बहुत अच्छा अगर ये चलने की ज़री ज़रूर प्राक्टिस करेगी लेव बीटिया चलो लेव घर चलो अरीका इको बैठे का समय है तनिक उठके चलाओ चलेगी प्राक्टिस कराओ नए मैं नहीं चलूंगी अरे काई नहीं चलाओगी चलना पड़ेगा डॉक्टर ने कहा है तुमको क्या मालूम के सितल है तुम भूले है बढ़की मलकिन की चिथी आई हो थादी मा की चिथी हूं कहा है वहां रख़्ी हो सरा उठा दो ना गोविन दादा ना ही हम बहुत बीजी हैं खुदा ही उठके ले लो मुझसे चला नहीं जा रहा है ना ठीक है तो पड़ी रहे तो बलकि मलकिन की चित्थी ठीक है होँ चलो चलो श्बस करें आजाओ आजया है आजया होँ हा यहां क्लियों गोविन दादा अरे का गोविन दादा प्लाफ तो मुझे बहुत गुस्ता आ जाएगा अच्छा नहीं ही लेंगे आऊ चलो चलो क्लुक्ष्ज करें परर कमनी फिटी के अई कालिक आए बिटीया कोविन दादा तादीमा वाइशनो देवी के मंदर गई है और बढ़की मलकिन इउमर माँ बैसनो देवी के मंदर कही हाई बाप रे बाप तादीमा मेरे लिए मंदर मंदर खुम रही है मैं भी चलने की खूब प्रैक्टिस करूंगी चलो चलो बिटीया चलो चलो हाँ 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 अब इसे चलो हाँ चलो आज के लिए पहौत हो गया चलो कुवेंद आता अब अब इधरा अब कुवेंद बाबा अच्छा है मैं आराब से चल सकती हूँ अब बाबा बाबा इसे तो बहुत चलता देखो तो बरन नाची गजी करूता है आपका कुमुरू बाद मेरा नाचिर, नाचिर, नाचिर आपका कुमुरू बाद मेरा नाचिर क्या हो बेटी? क्या हो बेटी? अरवा बेटी? उटो उटो आराम से बैठो बैठो कैसी किर पड़ी बेटी? नाचने की कोशिश की डॉक्टर अंकल ये पेर चला ही नहीं किर पड़ी देखो बेटी ये जो पाउं तुम्हे मिला है न वो इसलिए कि तुम चल पिर सको इससे तुम नाच नहीं सकती मैं नाच नहीं सकती? कभी नहीं? नहीं बेटी अपनी मजबूरी समझने कोशिश करो बेटी पहले तो तुम बिल्कुल नहीं चल सकती थी आज भगवान के क्रिपासे बगर किसी सहरे के इतना तो चल सकती हो मेरा कहना मानो ये नाच न वाच न भूल जाओ तब मुझे इस पाउ के क्या जरूरत है? मैं इतनी दूर से कितनी आशाह लेकर आय थी किसलिए? सिर्फ चलने के लिए? नहीं डॉक्टर अंकल मुझे पाउ नहीं चाहिए नहीं चाहिए मुझे पाउ बेटी बेटी इतनी जल्दी हिम्मत नहारो मैं डॉक्टर कासलीवाल से बात करूँगा अधार आशाह जाओ नहीं रूना नहीं बेटी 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 अगर ये मुम्किन नहीं तो मुझे कुछ भी नहीं चाहिए इससे तो अच्छा होगा कि मैं मर जाओ नहीं नहीं बेटी रोना नहीं बेटी इतनी जल्दी हिम्मत नहारो मैं डॉक्टर कासलीवाल से बात करूँगा क्या पता वो कोई रास्ता निकाल ले हाँ बेटी डॉक्टर शेशी ने तुम्हारे बारे में मुझे बहुत कुछ पताया है मुझे ऐसा लगता है कि तुम हम लोगों से कुछ बहुत ज्यादा उमीद कर रही हो हो सकता है डॉक्टर साहब लेकिन रित्त के बिना मेरी चीने का कुई मतलब नहीं है देखो बेटी हमने बहुत सारे लोगों की बहुत सारी दिक्कतों को दूर करने में काम्यावी हासिल की है कुछ लोग उंचे-उंचे पाहर चल सकते हैं साइक्ल रिक्षा चलाते हैं और भी बहुत सारे काम करते हैं पर नाचना आसान काम नहीं है मगर इसमें हम लोगों की मदद से ज्यादा तुमारी खुद की महनत और खोशिश की आवशनता है निट्टी के लिए में कुछ भी करने को तयार हूं दॉक्टर साथ वेल, if you have the will, we will find a way दॉक्टर कांसलिवा, यस सर्थ कम, let's discuss about it करना येला स騙क पुमा में की में भी येला, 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 Lवीं के लेली आए हि economically है कि ए औंकि और्षका और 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 so हम इस नए पाउसे न इस नए पाउसे तुमारी प्रैक्टिस कैसे चल रही है अची चल रही दॉक्तिर कहीं दबता है दुक्ता तो नहीं है जरूर। जरूर। हमसे जो कुछ भी हो सकता था हमने कर दिया। लेकिन इतना ही काफी नहीं है। बाकी अब तुम्हारी हिम्मत और मेहनत पर है। तुम अच्छी तरह डांस कर सकती हो बेटा। थैंक यू, थैंक यू तरही मच्छ डॉक्टर। तादी मा। अरे, बिचिया, तुम आगई। अरे, मेरी लाजली। तु कैसी है। ठीक तो है ना। बिल्कु ठीक हूँ। तादी मा, आज मैं चल सकती हूँ। अच्छा। चल के दिखा, चल के दिखा। अरे, अरे, वाँ, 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 तु तु सज में चलती हूँ। फिर्जया, फिर्जया। वाँ, देखा, यो इंदा देखा। अरे, यह तु बिल्कु ओनी चैसी चलने लगी। भगवान मेरी प्रातर स्विकार कर ली। मेरी तुर्थी आत्रा साफल हो गई। बिटिया, ज़रा तरह पैर तो दिखा। आह, बिल्कु इस अच्चा। असली जैसा लगता है यह तो… ऐ बर्की मर्केन, डाक्टर की किरपा से अब तो हमार बिटिया नाच भी सका था है। क्या। आह, बहुत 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 डाक्टर है दुनिया के बड़े बड़े इनाम मिले होंका। अच्छा। उस डाक्टर ने मेरी बेटी को नई जिन्दगी ती। उसे मैं प्रणाम करती हूँ। और गोईदा ने तुझे पलगों पर बिटाकर रखा। इसे भी मैं प्रणाम करती हूँ। अरे बड़की मलकिन, हमें प्रणाम करके काहे पाप में डालत हो। अपनी बिटिया की देख भाल करने में एहसान काहे का। हरे, हम लोगन के तो सबसे बड़ी खुसी का दिन वो होगा। जब हमार बिटिया थिरक थिरक के स्टेज पर नाचे की तो और लोगन के आथ तालिप बजाए बजाए के दुखे लागेंगे। अख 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 घूख थावरी त घख अख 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 त. झाल, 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 झाल झाल, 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 झाल झाल, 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 झा जीवन भर गोद में उठा उठा किते रहेंगे मैं तुझे यूतारता हूँ नहीं देख सकती जैंक ये नक नहीं पाओ नहीं दादी माँ चाहे मेरे बदन का सारा खून बून बून करकी पह जाए चाहे मैं मर जाओ लेकिन मैं नाचे बिना नहीं मानूंगी नहीं मानूंगी इस मेनी मेरे डांस की ट्रेनिंग खतम हो रही है तो तो बड़ी लग्की है मुझे तो दो मेने और सिखना है ममा आज क्या बात है बड़ी जल्दी छुट्टी कर दी हाँ एक टेलेविजन पर प्रोग्राम है जो सब लड़कियां देखना चाहती थी कोई खास प्रोग्राम है क्या हाँ देखो मैयूरी मोर को भी नाचना सिखा सकती है हाँ आज चीजी तो मैयूरी का इंटर्व्यू है नमस्ते मैयूरी जी नमस्ते मैं आपका स्वागत करती हूँ मुझे बड़ी खुशी हो रही है कि मैं आज न केवल एक मशूर नर्तकी को इंटर्व्यू कर रही हूँ बलकि अपने दर्शोकों के सामने एक ऐसी लड़की को पेश कर रही हूँ जो हिम्मत और साहस का प्रतीक है महिरी जी 15 मई को नर्त्य का एक विशेश कार्यकरम पेश करने जा रही है महिरी जी इसी सिलसले में मैं आपसे कुछ सवाल पूछना चाहूँगी पूछे आमतार पर उस इंसान को भागय चाले समझा जाता है जिसका एक्सिडन के बाद पाउं कार्ड दिया जाए और वो फिर से चल फिर सके पर आपके नृत्य करने की जिद में जैपूर की डॉक्टरों को और ने को प्रयोक करने पर मजबूर कर दिया और आप अपने धेये में सफल रही या आपका अपना खुद का फैसला था या इसके लिए आपको किसी ने परोच्थाम दिया था इसके लिए कई लोग जम्यतर हैं कुछने सोचा यह नामुम्किन है और घबरा गए कुछनी सोचा यह मुम्किन है और मेरी हिंम्मत بढ़ाई लेकिन इन सबसे बढ़कर जैपूर की डॉक्टर्स, डॉक्टर सेथी और डॉक्टर कासलिवाल हैं चीना ने मेरी समस्या को सुलचाया एक महान आदमी को तो मैं जिंदगी भर नहीं भूल सकती चीना कैसे चाहिए? ये उसी ने मुझे सिखाया है वो ही मेरी सबसे बड़ी प्रेवना थी क्या आप हमारे दर्शकों को बताय सकती है कि उनका नाम क्या है? मिस्टर मोहन कपूर ओफ पॉम्बे उमीना आपको ये प्रेवना कैसे दी? जब तक मेरे दोनों पैर सलामत थे उसने मुझे बहत प्यार दिया लेकिन उस आक्सिडेंट के बाद जब मैं अपना एक पैर खो बैठी उसने मुझे ठुकरा दिया मैंने सिर्फ अपना एक पैर ही नहीं खोया तलकि अपना प्यार, अपनी खुश्या, अपनी उमीदे सब कुछ खो दी लेकिन मैंने अपनी जब मही छोड़ी और अपना घर छोड़ दिया अगर उसने मुझे अपाहिच को स्विकार कर लिया होता तो आज आप मेरा इंटर्व्यू नहीं ले रही होती और नहीं मेरा कलवाला डांस प्रोग्राम होता आप पंदरा मही को ही अपना प्रोग्राम क्यों देना चाहती हूं पंदरा मही को ही मेरा जन्म हुआ था और इसी दिन मेरा आक्सिडन भी हुआ था मैं हर जनन में पंदरा मही को ही मर्तकी बनकर पैदा होना चाहती हूं क्योंकि इसी दिन मेरी मां की नित्य की साधना अचानक तूट गई थी जिसे मैं पुड़ा करना चाहती हूँ मौहन, क्या सोच रहे हूँ? कल पंदरह मई है, कल मयूरी नाचेगी अब तो मान लो इस्ताथ कि तुम ज़रा जल्दबाजी कर गए देख लो, मयूरी कहां से कहां पहुच गई अगर तुमने अपनी जबान को लगाम दी होती तो कोई ये तो ना कहता कि तुमने उसे धोका दिया, उसे लेट डाउन किया और आज उसके साथ तुम्हारी भी पुजा हो रही होती इसके अलावा मयूरी तुम्हारी मुठे में होती तुम्हे ताने तो ने दे रही होती मैं तो कहता हूँ कि अब ही जाकर माफी मांग लो से ये तो ठीक है मगर किस मूँ से जाऊ उसके सामने अब एक गधे वक्त के साथ साथ मूँ बदल लेना ही अकलमंदी है प्यारे पैत्रापतल नहीं तो महीरी हाथ से निकल जाएगी बेटा पर आरे यार औरतों के पाव पढ़ने के तो पुरानी रीच चली आ रही है गो एंड ट्राइव लॉक भूल मेरी का चुगई अरे अरे कमल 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 जब देखो तब लड़ता रहता है कितनी बार कहें कि इस पर हाथ मद उठा यह बड़ी हो गए जा जाकर पढ़ जा और तू पर लड़ती रहती है चल जा सुनिए तुम कहा जा रहो पूना जा रहा हूं लेकिन तुमने मुझे तो बताया नहीं बताने की ज़रूरत नहीं समझी इस लिए नहीं बताया कविता को देखने कुछ लोग आ रहें तुमहीं होगे तो कविता की शादी के अभी कोई जल्दी नहीं कविता से बड़ी मेरी एक और बेटी भी है जिसने अभी अभी फिर से चलना सीखा है सारे देश के लोग उसे थमक थमक कर चलता देखने के लिए बेचाईन है तुम्हारे कलेश की वज़े से मैंने उसकी ख़वर तक नहीं ली बहुत पारु मर रहा हूं सापाईच पर चटाप मैं इपने प्राश्चित के लिए मैयोरी के नृत्र की गंगा में स्दान करने जा रहा हूं हाँ यह भगवान कर दो कर देखना कर दो कर दो कर दो दे ले लेन। प्यूल झाल प्यूल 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 झाय दे ले लेदे दे लेदिष मैं भगवान तेरी साहता करेंगी विश्यू आल दे बेस्ट मयूरी थेंक यू वेसंती भाईयों और बहनों आज हम आपके सामने एक ऐसी कलाकार पेश कर रहे हैं जो मेडिकल साइंस का चमतकार है जिसने मित्र के तिहास में एक नया ध्याय लिखा है और वो कलाकार हैं कुमारी मयूरी हमत और साहस का पतीख है एकसीडेंट में अपना एक पाॉक होने के बाद भी उन्होंने हालाद से समझोता नहीं किया और नहीं उस शोप में डूपकर उन्होंने घुट-घुटकर जीना मन्म्सूर किया आज ये आपके सामने जैपुर फुट पहन कर अपनी अजबुत कला का प्रदेशन करेंगी झाल्ण सामने जैपुर फुट पहन कर अजबुर फुट प्रदेशन कर अजबुत कर अच्छ। झाल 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 झाल